Jai Hind Doston, आप सबका आज की एडिटोरियल डिस्कशन और एनालिसिस के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज है 3 सितंबर और दोस्तों आज हम दो इंपॉर्टेंट इश्यूज को डिस्कस करेंगे। दोनों ही इश्यूज इंटरनल सिक्योरिटी से संबंधित हैं। एक आर्टिकल हिंदू में आया है जहां पे बात करी गई है इंडिया के साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे, क्या-क्या कमी है वहां पे और कैसे उसको सुधारा जा सकता है। <clears throat> और एक आर्टिकल Indian Express में आया है, लॉर्ड ऑफ द सीज, ये बात करता है relevance of the recently made indigenous aircraft carrier INS Vikrant, जिसको कल ही कमीशन करा गया था। अब क्वेश्चन ऑफ द डे जो रहेगा वो towards the end of the video आपको देखने को मिलेगा। और जैसे मैं हर वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक बताता रहता हूँ इन्फॉर्मेशन कि हमारा एक Telegram Group है जहां पे आप ये question of the day post करते हैं। Telegram Group का नाम क्या है, editorials with mains answer writing. आप इसको एक्सेस पाने के लिए अभी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये लिंक दिखेगा, इसको क्लिक करेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल के प्रति आपको रीडायरेक्ट करा जाएगा। यदि नहीं करा जाता तो आपने क्या करना है, तो आपने इस नंबर पे six two eight zero one double three one double seven इस नंबर पे आपने एक मैसेज ड्रॉप करना है और हमारी टीम के द्वारा आपको ऐड किया जाएगा। और दोस्तों अगर हम कल के क्वेश्चन की बात करें जो वुमेन के बारे में पूछा गया था, तो क्वेश्चन क्या था कि सरकारी initiative से ज़्यादा एक माइंडसेट की रिक्वायरमेंट है, एक माइंडसेट की रिक्वायरमेंट है जिससे जो है जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट किया जा सकता है। तो यहाँ पे best answer once again Mahima Porwal ji का है। Very well done Mahima. अब अगेन मैं बार बार ये बात सब बच्चों को कहता रहता हूँ कि ये जो हमने क्वालिटी ऑफ कंटेंट इसमें आंसर में मेंटेन करके रखा है या जो हैंडराइटिंग हमने मेंटेन करके रखी है, हमने कोशिश करनी है कि आने वाले एक साल में यही क्वालिटी को हम बरकरार रख के हम 7 से 8 मिनट में ही आंसर लिख सकें। अगर क्वेश्चन की बात करें, जैसे हमने कल डिस्कस किया था कि बार बार रिपोर्ट्स आती रहती हैं कि यहाँ पे हमारे देश में जहाँ पे औरतें हायर एजुकेशन तो प्राप्त करती हैं, ग्रेजुएट डिग्रीज प्राप्त करती हैं, लेकिन बहुत कम लड़कियां होती हैं जो कि रिसर्च फील्ड में जाती हैं। काफ़ी सारे कारण उसके पीछे होते हैं, फैमिली के कारण हो सकते हैं, कई बार समाज से इतना सपोर्ट नहीं मिलता, फैमिली से सपोर्ट नहीं मिलता। और कुछ ऐसे सरकारी इनिशिएटिव्स की भी बात हमने कल <clears throat> आर्टिकल में करी थी, जैसे हम गति की बात करें, किरण की बात करें, या जैसे हम बार बार बात करते रहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के बारे, तो ये इनिशिएटिव्स के बारे में उन्होंने मेंशन करा है। लेकिन क्योंकि क्वेश्चन में डिमांड क्या था कि हमको अपने सोसाइटी का माइंडसेट भी बदलना बहुत ज़रूरी है, केवल सरकारी इनिशिएटिव्स काम नहीं आने वाले, समाज को भी यहाँ पे एक बदलाव लेके आना बहुत ज़रूरी है। जो दृष्टिकोण है औरतों के प्रति वो बदलने की बहुत आवश्यकता है। और क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं जो औरतें फेस करती हैं यहाँ पे, अगेन जैसे आर्टिकल में हमने कल डिस्कस किया था कमला सोनी जी का जो एग्जाम्पल था, कमला सोनी जी यानी कि जो हमारे बहुत फेमस बायोकेमिस्ट थे और उनको पीएचडी की डिग्री प्राप्त हुई थी 1939 में। और जैसे हमने कल डिस्कस किया था कि कमला सोनी जी को भी जो सीवी रमन जी थे, Nobel laureate CV Raman ji, उन्होंने उनको अलाउ नहीं करा था अपने अंडर रिसर्च करने के लिए और ये कहा था कि क्योंकि आप औरत हैं तो आप इस फील्ड में नहीं आ सकते हैं। लेकिन उन्होंने सत्याग्रह किया, संघर्ष किया और फाइनली उनको, आ, उनके उनके लीडरशिप के अंदर, सी वी रमन जी के यू नो लीडरशिप के अंदर उनको रिसर्च करने का मौका मिला। फिर यहाँ पे बहुत इफेक्टिवली वे फॉरवर्ड यहाँ पे एड्रेस किया है महिमा ने, एंड अंत में एग्जाम्पल दिया है, जैसे कि हम बात करें एन कालाई सेल्वी की, जो कि अभी पहले औरत director general of C S I R बने रिसेंटली, ठीक है, या हम बात करें लता मंगेशकर जी की, या रानी लक्ष्मीबाई की, कल्पना चावला की, ठीक है, या अगर हम बात करें कमला सोनी जी की, तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स, यहाँ पे कुछ ऐसे प्रसिद्ध पर्सनालिटीज़ का नाम लिखा है अंत में जाके, जो ये दर्शाता है कि भी औरतों को बहुत ज़रूरी है कि हम एम्पावरमेंट दें और वो ऊंचे स्तर तक जा सकें और रिसर्च की फील्ड में भी बहुत खुशी से वो योगदान कर सकें। Now coming back to the article, तो दोस्तों आज का जो पहला आर्टिकल रहेगा वो है आर के विज जी ने लिखा है, जो कि former special director general of police रह चुके हैं छत्तीसगढ़ के, और यहाँ पे साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं। काफ़ी आर्टिकल्स आर के विज जी के आते रहते हैं हिंदू में, महीने में उनका एक या दो आर्टिकल्स तो ज़रूर देखने को मिलता है, कभी फ्राइडे को कभी सैटरडे को, और काफ़ी अच्छी बातें लिखते हैं इंटरनल सिक्योरिटी से संबंधित, क्योंकि छत्तीसगढ़ में काम करा है इन्होंने और इस करके उनको नक्सलिज्म के बारे, माओइज्म के बारे भी काफ़ी एक्सपर्टीज़ है। और यहाँ पे क्योंकि ये टॉपिक साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर का साइबर सिक्योरिटी से पर्टिनेंट है तो हमारे लिए बहुत रेलेवेंट बनता है। अब एनसीआरबी की रिपोर्ट्स बार बार ये बताती हैं कि पिछले कुछ दो सालों में ना, खास करके जब से लॉकडाउन वगैरह का टाइम हमने देखा 2020 में, साइबर क्राइम जो है ना वो बढ़ रहा है। पचास हज़ार से ज़्यादा केसेस रजिस्टर करे गए हैं। और ये बढ़ना, ये साइबर क्राइम बढ़ना भी बहुत लाजमी है, बिकॉज आज के टाइम पे बहुत नई नई टेक्नोलॉजीज आ गई हैं, है ना। हर कोई आजकल कंप्यूटर पे बैठा हुआ है, हर किसी के पास फोर जी है, फाइव जी है, और बहुत सारी ऐसे इंसिडेंट्स आते थे लॉकडाउन के टाइम पे, किसी के पैसे you know किसी ने मार लिए, किसी के डेबिट अकाउंट कोई किसी ने उसके डेबिट कार्ड से पैसे चुरा लिए, कोई ऐसा लिंक भेज दिया फ़ोन के ऊपर, कोई ऐसा मैसेज क्लिक करा जिसके चलते आपके अकाउंट में से सारा का सारा पैसा गायब हो गया। इस तरह की कॉल्स आती रहती हैं स्पैम कॉल्स के ज़रिए, इस तरह के लिंक्स के ज़रिए, है ना। आ, वैसे आरबीआई भी फ्रॉम टाइम टू टाइम बार बार ये कहता रहता है कि अगर आपको इस तरह की कॉल्स आती हैं, कोई आपको कहता है कि जी अपना ओटीपी बताइए, अपना सीवीवी नंबर बताइए कि हम सो एंड सो बैंक से बोल रहे हैं, तो आपने नहीं शेयर करना। लेकिन बहरहाल लोगों की वल्नरेबिलिटी का बहुत फ़ायदा उठाते हैं ये लोग, और अक्सर कहा जाता है कि साइबर वॉरफेयर जो है ना वो हमारा फिफ्थ डायमेंशन ऑफ वॉरफेयर है। अब ये रिपोर्ट जो आती है ये तो बहुत चिंता का विषय है, लेकिन जो क्षमता है हमारी इन्फोर्समेंट एजेंसीज की, जो कैपेसिटी है वो बड़ी सीमित है इस तरह के क्राइम्स के साथ डील करने के लिए। अब ये तो हमें पता है कि पुलिस और लॉ एंड ऑर्डर तो स्टेट लिस्ट में आता है, तो इस करके बहुत लाजमी है कि जो ऑब्लिगेशन है क्राइम को कंट्रोल करने का वो भी स्टेट्स की जिम्मेवारी बनती है। लेकिन स्टेट्स के साथ साथ क्या केंद्र सरकार की जिम्मेवारी नहीं बनती है? उनकी भी जिम्मेवारी बनती है कि वो टाइम टू टाइम इस तरह के कानून, इस तरह की नीतियां बनाते रहें जो कि इन्फोर्समेंट एजेंसीज के लिए बहुत लाभदायक रहें और यूजफुल रहें। अब कोई सेपरेट प्रोसीजरल कोड तो है नहीं अगर हमने साइबर क्राइम्स को या कंप्यूटर रिलेटेड ऑफेंसेस को इन्वेस्टिगेट करना है। अब इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस या डिजिटल एविडेंस की बात करें, यानी कि जैसे मान लीजिए कोई फोटोज़ हैं, कोई आपका मेल्स हैं, कोई इस तरह का जो भी एविडेंस आपके लैपटॉप पे स्टोर्ड है, है ना, कोई ऐसा ट्रांजैक्शन आपने करा हो, तो अब आमतौर पे ट्रेडिशनल क्राइम में तो क्या होता है कि पुलिस वाला जो होता है वो क्राइम सीन पे आता है, वहाँ पे you know डीएनए स्कैनिंग होती है, फिंगरप्रिंटिंग स्कैनिंग होती है, फॉरेंसिक्स में जांच कराई जाती है, ठीक है। अगर वहाँ पे कोई ऐसे कपड़े पाए गए हैं, कोई वहाँ पे कोई ऐसा कोई चीज़ पाई गई है तो उसकी जांच पड़ताल की जाती है। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस का फॉरेंसिक एनालिसिस की अगर हम बात करें, वो उस किस्म का इंफ्रास्ट्रक्चर ना अभी हमारे देश में इतना स्ट्रांग नहीं बना। और फिर एक और बात भी आती है कि चलो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस को लेके, उसकी इन्वेस्टिगेशन को लेके आप इंफ्रास्ट्रक्चर तो स्ट्रॉन्ग कर लो, लेकिन ऐसा स्किल्ड वर्कफोर्स है आपके पास जो कि इसमें तहकीकात कर सकता है अच्छी तरह से। अब यहाँ पे अगर हम बात करें जो ब्रॉड गाइडलाइंस हैं, अगर आइडेंटिफाई करना है या कलेक्ट करना है, इकट्ठा करना है डिजिटल एविडेंस, तो वो गाइडलाइंस तो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स के द्वारा ही वहाँ पे दी गई हैं। अब ये जो डॉक्यूमेंट है बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है, जो गाइडलाइंस यहाँ पे ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स के द्वारा बनाई गई हैं। और जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर है, फर्स्ट रिस्पॉन्डर कौन होता है, यानी कि वो व्यक्ति, यानी कि पुलिस ऑफिसर, पुलिस कर्मचारी की बात करें, ठीक है, जिसको जब क्राइम ऐसा वापरता है तो हम उनको अप्रोच करते हैं। और दूसरा यहाँ पे स्पेशलिस्ट आ जाता है, क्योंकि देखिए जो पुलिस कर्मचारी होगा, चाहे वो सब इंस्पेक्टर रैंक के हों, चाहे वो एसएसपी रैंक के हों, जो मर्जी रैंक हो, टेक्निकल एक्सपर्टीज शायद उनके पास ना हो, ठीक है, अनलेस उन्होंने उसमें कोई कोर्स किया हुआ है या अनलेस उन्होंने उसमें डिग्री प्राप्त करी हुई है, तो स्पेशलिस्ट की रिक्वायरमेंट भी रहती है। तो ये बहुत जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं बहुत वेल लेड आउट है इस तरह के इमर्जिंग साइबर क्राइम्स का सिनेरियो देख के। और अगर ये गाइडलाइंस को अच्छे तरीके से निभाया जाए तो जो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस है ना उसके साथ इतनी आसानी से छेड़छाड़ नहीं हो सकती है और ना ही इन्वेस्टिगेशन के दौरान उसको मैनिपुलेट किया जा सकता है। अब अगर डिजिटल एविडेंस को इंस्टीट्यूशनलाइज करना हो तो इसको लेके कोशिश करी गई है हायर जुडिशरी के द्वारा। तो यहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस हुई थी chief justice of the high court की अप्रैल 2016 में, और पांच जज कमेटी ने जो कि जुलाई 2018 में बनाई गई थी, उन्होंने ये कहा था, कुछ ड्राफ्ट रूल्स बनाए थे जो कि एक मॉडल की तरह सर्व कर सकते हैं for the digital evidence by the courts. अब ये कमेटी ने काफ़ी you know experts के साथ, टेक्निकल एक्सपर्ट्स के साथ बातचीत करके, डेलिब्रेशंस करके कुछ ऐसी रिपोर्ट बनाई नवंबर 2018 में, और कुछ ड्राफ्ट रूल्स बनाए for the reception, retrieval, authentication, preservation of electronic records. लेकिन ये जो रिपोर्ट बनाई गई थी इतने टेक्निकल एक्सपर्ट्स के साथ बातचीत करने के बाद भी, इसको अभी भी एक यहाँ पे स्टैचुरी फोर्स नहीं मिला, ठीक है। इस तरह की बातें हम लिख सकते हैं दोस्तों, अगर हमको ऐसा कोई क्वेश्चन पूछा गया है साइबर सिक्योरिटी से ओरिएंटेड, जीएस थ्री में क्वेश्चन आता है साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड, हर साल आता है, तो ये बातें हम कर सकते हैं अगर हमसे पूछा गया है कि कैसे हम स्ट्रेंथन कर सकते हैं साइबर सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर को। फिर टेक्निकल स्टाफ की शॉर्टेज रहती है। अब एक रेगुलर पुलिस ऑफिसर है, चाहे वो सब इंस्पेक्टर रैंक के हो, चाहे वो इंस्पेक्टर रैंक हो, डीएसपी हो, चाहे वो एसएसपी रैंक के हो, अब चाहे वो कोई स्टेट का एग्जाम दे के आए हैं पुलिस में या यूपीएससी दे के आए हैं। अब हो सकता है कि उन्होंने बीकॉम करा हो, बीए करा हो, क्योंकि यूपीएससी या स्टेट पीसीएससी तो स्टेट पीसीएस तो नहीं कहता कि आपने बीटेक ही करनी है या आपने you know computer technology में ही कोई कोर्स करना है तभी आप पुलिस ऑफिसर बन सकते हैं। तो टेक्निकल स्टाफ की रिक्वायरमेंट रहती है जो कि खास करके इस फील्ड में बहुत ट्रेंड हो। हाँ, अगर एक पुलिस कर्मचारी को जिसने टेक्निकल जिसको टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग नहीं है, अगर आप उसको प्रॉपर ट्रेनिंग देंगे तो वो आइडेंटिफाई तो कर पाएगा वो ट्रेनिंग के गाइडलाइंस के हिसाब से कि डिजिटल एविडेंस क्या है क्या नहीं है, और उस वक्त क्राइम के वक्त उस एविडेंस को सिक्योर भी कर पाएगा ताकि उसको टैंपर ना किया जा सके। लेकिन एक टेक्निकली क्वालिफाइड एक्सपर्ट ही होगा ना जो कि उसको उसकी तहकीकात कर सकता है, उसको और इन्वेस्टिगेट कर सकता है। तो इस, इस इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम टेक्निकल स्टाफ अपनी पुलिस फोर्स में भी हायर करें। उसके लिए फंड्स की रिक्वायरमेंट है। पुलिस मॉडर्नाइजेशन को लेकर बहुत सारे फंड्स, बहुत सारी ऐसी बातें न्यूज़ में आती रहती है कि फंड्स जो केंद्र सरकार है बहुत कम देती है पुलिस मॉडर्नाइजेशन के प्रति, तो फंड्स को ज़्यादा मोबिलाइज करना पड़ेगा। अब देखिए, अब चैलेंज क्या है स्टेट जो राज्य सरकारों के लिए, तो बहुत ज़रूरी है राज्य सरकारों के लिए कि वो सफिशिएंट कैपेसिटी बनाएं कि कैसे साइबर क्राइम से डील किया जा सकता है। आप चाहे उसके लिए cyber police station, separate cyber police station बनाने पड़े। पुलिस स्टेशन तो एक नॉर्मल होता है, आपकी चोरी होती है, कोई घर पे क्राइम होता है तो आप पुलिस स्टेशन जाते हैं, एफआईआर लॉन्च करते हैं, लेकिन एक साइबर पुलिस स्टेशन अलग से बनाया जाए, ठीक है, वहाँ पे वहाँ पे सिर्फ टेक्निकली क्वालिफाइड स्टाफ ही उस पुलिस स्टेशन में बिठाया जाए। अब आईटी एक्ट 2000 में क्या प्रोविजन है, वो ये कहता है कि भाई इस तरह का कोई साइबर क्राइम होता है उसकी तहकीकात ना इंस्पेक्टर रैंक ऑफिशियल से नीचे किसी कर्मचारी नहीं, को, कोई उससे इंस्पेक्टर रैंक से नीचे का कोई कर्मचारी नहीं कर सकता। लेकिन जो इंस्पेक्टर रैंक, इंस्पेक्टर रैंक के जो पुलिस कर्मचारी हैं वो काफ़ी लिमिटेड हैं और मोस्टली जो फील्ड इन्वेस्टिगेशन है वो सब इंस्पेक्टर रैंक के पुलिस ऑफिसर से करी जाती है। तो या तो आईटी एक्ट में अमेंडमेंट कर दो कि भाई not below the rank of sub inspector, है ना, एक ये बात आ जाती है। फिर साइबर लैब्स को अपग्रेड करना। अब अगेन यहाँ पे मैं बात करूंगा पुलिस मॉडर्नाइजेशन को लेके फंड्स बढ़ाने की जब रिक्वायरमेंट आती है तो राज्य सरकारें कहती हैं कि भाई हमको फंड्स आप ज़्यादा दीजिए, हम पुलिस को मॉडर्नाइज करना चाहते हैं। अब केंद्र सरकार कहती है कि हम तो ऑलरेडी आपको बहुत फंड्स दे रहे हैं, लेकिन आप उन फंड्स का क्या करते हैं? अक्सर देखा जाता है बहुत सारी राज्य सरकारें उन फंड्स का ना गाड़ियां लेने में मिसयूज़ करते हैं। जैसे कि मान लीजिए बहुत सारी इनोवाज ले ली, बहुत सारी फॉर्च्यूनर्स ले ली, ठीक है, बहुत सारी स्कॉर्पियोज ले ली, गाड़ियां, ठीक है, गाड़ियां भी रिक्वायर्ड हैं पुलिस कर्मचारियों के लिए, ठीक है, पर इतनी सारी गाड़ियां ले लो, महंगी महंगी गाड़ियां, अब वो पैसा आप इस्तेमाल कर सकते हैं पुलिस मॉडर्नाइजेशन में भी, ठीक है। अब क्रिप्टो करेंसी एक नया क्राइम है आज के टाइम पे। अब ये अक्सर अंडर रिपोर्टेड जाता है, बहुत सारे लोगों को चूना लगाया जाता है, बहुत सारे लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है क्रिप्टो करेंसीज में इन्वेस्ट करवा के, ठीक है। अब पीछे केंद्र सरकार ने कहा था कि भी हम डिजिटल रुपी को भी लॉन्च करने का सोच रहे हैं using the same blockchain technology, और ये वही टेक्नोलॉजी है दोस्तों जिसके चलते क्रिप्टो करेंसी में हमने एवोल्यूशन देखा है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के द्वारा ही क्रिप्टो करेंसीज ऑपरेट होती हैं। तो क्या हमारी जो पुलिस एजेंसीज हैं क्या वो तैयार हैं इस तरह की टेक्नोलॉजीज के लिए, है ना, ये एक सवाल हमारे सामने है। फिर डेटा लोकलाइजेशन की बात आती है। देखिए अब साइबर क्राइम जो है वो ट्रांसनेशनल भी हो सकते हैं। अब ये तो नहीं है कि साइबर क्राइम सिर्फ हमारे शहर में हो रहा है, हमारे स्टेट में हो रहा है, ट्रांसनेशनल हो सकता है। आपको आपके आपके साथ कोई ऐसी बात हो सकती है, मान लीजिए कोई इंसान अमेरिका में बैठा हो, कोई यूके में बैठा हो और आपका अकाउंट हैक कर ले, आपका you know debit card, आपका जो बैंक अकाउंट है उसको हैक कर ले, उसमें से पैसे सारे निकाल ले, कुछ भी हो सकता है। इस करके यहाँ पे एक्स्ट्रा टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन की बात आ जाती है। तो इस करके जो कलेक्शन है एविडेंस का, फॉरेन टेरिटरी, जो फॉरेन टेरिटरीज हैं, <clears throat> मान लीजिए कोई व्यक्ति बाहर बैठा है जो ऐसा क्राइम कर रहा है, अब इतना आसान नहीं है काम इस तरह का एविडेंस इकट्ठे करना, खास करके उन लोगों से जो कि बाहर बैठे हैं, ठीक है। या हम कोई ऐसा क्राइम यहाँ पे बैठे कर रहे हैं किसी व्यक्ति के साथ, व्यक्ति दूसरा व्यक्ति कहीं और बैठा हो, दुबई में बैठा हो, टर्की में बैठा हो, ठीक है, यूके में बैठा हो। अब हमारी एक्स्ट्राडिशन ट्रीटीज़ तो हैं और इस तरह के एग्रीमेंट्स भी हैं, ठीक है। एक्स्ट्राडिशन ट्रीटीज़ हमारे 48 देशों के साथ हैं और एक्स्ट्राडिशन अग्रीमेंट जो है 12 देशों के साथ है, ठीक है। लेकिन सोशल मीडिया क्राइम जब होते हैं, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है कि भी जो अकाउंट है, यानी कि जो वेबसाइट है या जो सस्पेक्ट का अकाउंट है उसको ब्लॉक कर देते हैं, लेकिन उसके ब्लॉक कर देने से क्राइम तो नहीं कम हो जाता ना, बाकी डिटेल्स तो उस व्यक्ति के बारे जो सस्पेक्ट है उसके बारे वो डिटेल्स तो हमारे सामने नहीं आती है। अब डेटा लोकलाइजेशन के बारे आपको याद होगा, डेटा प्रोटेक्शन लॉ में भी बात करी गई थी, डेटा सॉवरेनिटी की बात करी गई थी कि भाई यहाँ का जो डेटा है वो यहीं पे रहे, वो कहीं बाहर शेयर नहीं करा जाएगा। अब फेसबुक है, अमेजॉन है, है ना, ये बड़ी बड़ी सोशल मीडिया कंपनीज हैं जो कि हमारा डेटा बाहर ट्रांसफर कर देते हैं, अमेरिका में ट्रांसफर कर देते हैं। तो अगर लेमैन टर्म में समझना हो कि डेटा लोकलाइजेशन क्या है, वो प्रैक्टिस है कि डेटा जो रहेगा विद इन द रीजन रहेगा जहाँ से वो ओरिजिनेट किया गया है। फॉर एग्जाम्पल अगर एक ऑर्गेनाइजेशन डेटा इंडिया से कलेक्ट करती है, ठीक है, तो उस ऑर्गेनाइजेशन को, फेसबुक हो, अमेजॉन हो, ठीक है, जो भी हो, व्हाट्सएप हो, उसको वो डेटा इंडिया में ही स्टोर करना पड़ेगा, बाहर कहीं ट्रांसफर नहीं कर सकती वो organisation for processing, for data processing. तो ये बात हमारे डेटा प्रोटेक्शन लॉ, जो ड्राफ्ट जो प्रोविजन था डेटा प्रोटेक्शन लॉ बिल का, उसमें भी बात स्थापित थी। फिर दोस्तों एक और आर्टिकल डिस्कस करेंगे, लॉर्ड ऑफ द सीज, ये अभिजीत सिंह जी ने लिखा है। देखिए बहुत एक गौरव की बात है, बहुत मान की बात है कि कल आईएनएस विक्रांत को कमीशन करा गया था, ठीक है। जैसे हमने कल भी डिस्कस किया था कि ये इंडिजिनसली बनाया गया है। अब इसको बनाने के लिए 76% जो कंटेंट यूज करा गया है वो इंडिजिनस है और कोचिन शिपयार्ड ने बनाया है। बहुत टाइम लगा, 2003 से इसको बनाने की बातचीत चल रही थी, ठीक है। बहुत विशाल है और बहुत कॉम्प्लेक्स तरीके से बनाया गया है, ठीक है। कितने लोगों की मेहनत लगी है। कल हमने पढ़ा था कि 2000 इंजीनियर्स इसमें इन्वॉल्व थे और 13-14 हज़ार और लोग थे जो कि इनडायरेक्टली इन्वॉल्व थे इसको बनाने में। अब इस शिप के जरिए बहुत सारे ऐसे जहाज़ हैं दोस्तों, चाहे वो रशियन ओरिजिन के हों, चाहे वो अमेरिका के हों, ठीक है, मिग जहाज़ हो, कमोव हो, ठीक है, या अगर हम यहाँ के भी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की बात करें तेजस की। अब जब ये शिप ऑपरेशनलाइज होगा तो ये जहाज़ जो है वहाँ पे काम उसमें माउंटेड हो सकते हैं, यानी कि ये जो जहाज़ है, ये जो ये जो ये जो अगर हम आईएनएस विक्रांत की बात करें तो ये जहाज़ों को भी वो कैरी कर सकता है। अब लेकिन यहाँ पे एक डिबेट शुरू हो गई। वो डिबेट ये है कि भाई जैसे चलो मंगलयान हुआ था 2014 में, तो बहुत सारे लोगों ने बोला <clears throat> कि अरे कोई फ़ायदा है चार सौ साढ़े चार सौ करोड़ का इतना मिशन महंगा सा कि हमने मंगलयान में जो भेजा है, क्या उसका कोई फ़ायदा है कि वो तो कहीं और भी काम आ सकते थे, वो तो कोई अस्पताल बनाने में काम आ सकते थे, वो कोई स्कूल खोलने में काम आ सकते थे। तो अगेन इस तरह की डिबेट आती है, कुछ लोग होंगे जो बहुत you know negative बोलेंगे, कुछ लोग होंगे बहुत पॉजिटिव बोलेंगे। अब नेवी का तो ये कहना है कि चलो यार हमको तो एक और तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए। चाइना के देखिए, चाइना की जो नेवल फ्लीट है वो कितनी बढ़ रही है और हम अभी बिल्कुल क्लोज भी नहीं है चाइना के। और अभी तीसरे एयरक्राफ्ट कैरियर की भी बात हो रही है, यानी कि अगर जो तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर अगर मैं आईएनएस विशाल की बात बोलूं तो वो बनाया तो इंडिजिनसली जाएगा। एक तो आपको पता है आईएनएस विक्रमादित्य है, वो रशियन ओरिजिन है, अब हमारे पास आईएनएस विक्रांत आ गया, और तीसरा जो कि यहीं पे बनाया जाएगा, यानी कि दूसरा ऐसा जहाज जो कि यहाँ पे बनाया जाएगा आईएनएस विशाल।
लेकिन कुछ लोगों ने कहा है, क्रिटिसाइज करा है कि क्या इसकी ज़रूरत थी, इतने पैसे खर्च करने की ज़रूरत क्या थी, ठीक है। उनका ये कहना है कि इतनी सारी एयर बेसेस हैं बे ऑफ बंगाल के पास, अरेबियन सी के पास, तो उसकी सुरक्षा करने के लिए तो एयर बेसेस भी सफिशिएंट थी, ठीक है। और एयरक्राफ्ट जो कैरियर्स हैं ये तो बहुत वल्नरेबल है, अगर कोई लड़ाई हो, कोई इस तरह की अगर जंग छिड़ जाए तो सबसे पहला जो टारगेट है वो तो एयरक्राफ्ट कैरियर्स के ऊपर ही करा जाएगा, ठीक है। अब अगेन एयरक्राफ्ट ऑपरेटिंग वॉरशिप जो है वो प्राइस टारगेट्स होते हैं, खास करके किसी भी लड़ाई में, है ना। जो ओपोनेंट है, जो एनिमी है, वो आपके एयरक्राफ्ट कैरियर को टारगेट कर सकता है, क्योंकि देखिए बहुत कॉस्ट लगी है एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाने में, ठीक है, बहुत विशाल साइज का है। और उसकी सिंबल, अगर हम सिंबॉलिक वैल्यू की बात करें, एयरक्राफ्ट कैरियर्स बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं एक देश की पावर प्रोजेक्शन में, है ना। अब देखिए, अब अभी तक तो यूएसए, यूके, फ्रांस, ठीक है, आपका चाइना, रशिया, सिर्फ यही पांच देश थे जो कि केपेबल थे, जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर जिन्होंने बनाया था। आज इंडिया भी इन देशों में शामिल हो गया है, तो बहुत गर्व की बात है। तो अगर इंडिया, अगर ऐसा कोई लड़ाई होती है, अगर हमारे एयरक्राफ्ट कैरियर को डिस्ट्रॉय किया जाए, अटैक किया जाए, तो साइकोलॉजिकली एक यहाँ पे ठेस पहुंचती है। तो ये यहाँ पे एक जो बात, जो डिबेट शुरू हुई है, यहाँ पे जो पेसिमिस्ट लोग हैं, यानी कि जो नेगेटिव, जो अक्सर जो चीज़ों को सोचते होते हैं, उनका ये कहना है। चलो मैं नेगेटिव पॉजिटिव तो नहीं बोलूंगा, बट मैं मेरिट्स और डीमेरिट्स की बात बोलूंगा, यानी कि जिनका थोड़ा क्रिटिकल स्टैंड था कि भी क्या ज़रूरत है एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने की। लेकिन अगेन दोस्तों यहाँ पे सोचने की बात आ जाती है, एक कंपेलिंग रैशनल है कि भाई नहीं, एयरक्राफ्ट कैरियर बनाना बहुत ज़रूरी है। अब इसके डिसएडवांटेजेस भी हो सकते हैं, लेकिन इसके एडवांटेजेस भी हैं, ठीक है। ये मॉडर्न डे नेवीज के लिए बहुत इंडिस्पेंसेबल असेट है, ठीक है। बहुत देखिए इसमें कितनी कॉस्ट लगती है, कितना इसमें you know कितना कॉम्प्लेक्स तरीका है इसको बनाने का, और देश की पावर प्रोजेक्शन कितनी बढ़ती है। तो ऐसे तो नहीं कह सकते ना कि इसको बनाने के क्या फ़ायदा, इसको बनाने की ज़रूरत नहीं थी। अब यहाँ पे तीन बातें समझें। आज के टाइम पे जो ओशन गोइंग नेवीज है, ठीक है, तीन तरह के कन्वेंशनल असेट्स यहाँ पे आते हैं। एक तो पहली बात, अगर हमने एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया है वो हमारी हार्ड पावर को, है ना, हार्ड पावर को भी दर्शाएगा, हार्ड पावर को थोड़ा इंक्रीज करेगा, ठीक है। तो चाहे हम आ, बात करें मिसाइल बोट्स की, सबमरीन्स की, अब ये कोई छोटा मोटा सबमरीन तो है नहीं, है ना, कोई आम सबमरीन तो है नहीं, लेकिन पावर प्रोजेक्शन की बात आ रही है तो हमारी हार्ड पावर को थोड़ा और एक्सेलरेट करेगा, चाहे वो ऑफेंसिव ऑपरेशंस हो, चाहे वो डिफेंसिव ऑपरेशंस हो। और हमको ये भी पता है, ये बात मैं पहले भी कह चुका हूँ कि जो कोई पर्टिकुलर देश होगा, है ना, इस बात का इतिहास गवाह है, अगर हम कॉलोनियल पावर की भी बात करें, जो कॉलोनियल पावर्स थी, क्योंकि उनका कंट्रोल ओशंस के ऊपर था, इस करके वो बहुत सारे देशों के ऊपर राज कर पाए थे। तो अगर दुनिया में अगर आपने स्ट्रांग बनना है, अगर हमने बहुत एक सुपर इकॉनमी बनना है, है ना, अगर हमने एक बहुत स्ट्रांग नेवल फोर्स बनना है, तो समुद्र के ऊपर कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। और यही काम तो चाइना भी कर रहा है। दूसरी बात फिर सॉफ्ट पावर की आती है। अब जहाज़ों का इस्तेमाल केवल सिर्फ लड़ाइयों के दौरान तो नहीं किया जाता। अब बहुत सारे ऐसे जहाज़ हैं, जैसे हम बात करते हैं मेडिकल टूरिज्म की, या अगर हम बात करें जैसे मालदीव्स की बात करें, मालदीव्स में कई बार ऐसी सिचुएशन आती है कि वहाँ पे पीने के लिए पानी नहीं होता, ठीक है, तो हमारे जहाज़ वहाँ पे जाते हैं, पानी भर भर के जाते हैं ताकि उनको पानी दे सकें, ठीक है। हॉस्पिटल शिप्स हैं। अब कई बार होता है कि मालदीव से काफ़ी सारे पेशेंट्स हैं जो कि केरला आते हैं, ट्रीटमेंट के लिए आते हैं, ठीक है। डिजास्टर रिलीफ ऑपरेशंस में जहाज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। तो यानी कि लड़ाई हो या ना हो, इवन पीस टाइम डिप्लोमेसी के लिए भी ये जो जहाज़ रहते हैं बहुत सक्सेसफुल रहते हैं।
यूजफुल साबित होते हैं। पावर प्रोजेक्शन की बात करें, और सबसे इंपॉर्टेंट जो रीजन है एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने का कि navy needs assets for power projection, ठीक है। अब most crucial component of peace time maritime strategy और embodiment of nation strategic capability and political intent. तो अभी जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि अब हम गिने चुने देशों में आ गए हैं, इलीट क्लब ऑफ नेशंस में आ गए जिन्होंने एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया है, ठीक है। और हमारी अगर हम नेवी की बात करें, ठीक है, तो अब बहुत इंपॉर्टेंट रोल हमारी नेवी प्ले कर सकती है। अगर अब बैलेंसिंग ऑफ पावर की बात करें विद रिस्पेक्ट टू चाइना, तो चाहे वो इंडियन ओशन है चाहे वो पैसिफिक ओशन है, तो ये कहना कि नहीं जी आईएनएस विक्रांत बना के हमने पैसे बर्बाद करें, ये बात कहना गलत होगा। <clears throat> अब ये भी जरूरी नहीं है <clears throat> कि हमने इस जहाज को हमेशा इस्तेमाल करना है हाई इंटेंसिटी कॉम्बैट ऑपरेशंस के लिए, ठीक है। हमारा असेट है, है ना, हमारा एक असेट है, ठीक है, फंजिबल असेट है, आ, इसको यूटिलिटी करना है कि नहीं करना वो हमारी मर्जी है, लेकिन अपने नेशनल ऑब्जेक्टिव्स को, नेशनल सिक्योरिटी को सेफगार्ड करना, प्रमोट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। कुछ ना कुछ बात तो है ना, देखिए कुछ ना कुछ बात तो है। इतने बड़े अगर जहाज को अगर, अगर इंटरनेशनल वाटर्स में वो अगर वो सेल कर रहा है, कोई छोटा मोटा सबमरीन तो नहीं है ना वो, तो साइकोलॉजिकली बाकी देश भी सोचेंगे। अब साउथ एशियन रीजन में देखिए कितनी बड़ी बात है, ठीक है, साउथ एशियन रीजन में चाइना के बाद इंडिया इकलौता देश है कि जिसने एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया है, तो कुछ ना कुछ बात तो है ना। अगर हम नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर होने का सपना देखते हैं इंडो पैसिफिक रीजन में, तो इससे हमारी जो इमेज है, इससे जो हमारी क्षमता है वो बढ़ेगी ना। कुछ ना कुछ बात तो यहाँ पे डिफरेंट होगी, कोई मामूली सबमरीन या कोई मामूली डिस्ट्रॉयर तो नहीं है एयरक्राफ्ट कैरियर। और अगर बैलेंसिंग ऑफ पावर की बात करें विद चाइना, तो दोस्तों चाइना जो है ना छह एयरक्राफ्ट कैरियर्स और ऐड करने की बात कर रहा है बाय 2049। तो इसके लिए हम, तो इसके चलते ये तो बहुत अच्छी बात है कि हम भी एयरक्राफ्ट कैरियर्स को बनाना चाहते हैं, हम भी एयरक्राफ्ट कैरियर, अब एक तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर की हम बात कर रहे हैं। और चाइना की जो अगर हम नेवल असेट्स की बात करें वो कहीं गुना ज़्यादा है भारत से। तो अगेन बात वही आती है कि भाई इस तरह की डिबेट में अगर हम आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं तो ये कहना कि नहीं इसको बनाने का कोई फायदा नहीं है, अगेन बात गलत है, है ना। चाइना ने रिसेंटली चाइना ने तीन एयरक्राफ्ट कैरियर बनाए हैं, ठीक है, एक तो लियाओनिंग है, एक शानडोंग है और एक रिसेंटली लॉन्च फुजियान है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे पैसिफिक और इंडियन ओशन में। अब हमने नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनना है, ठीक है, हम कितनी बार बात करते हैं, ठीक है, अगर हम अगर हम सागर की बात करें, security and growth for all in the region की बात करें, ठीक है, हम इंडियन ओशन में, पैसिफिक ओशन में जो छोटे छोटे लिटोरल स्टेट्स हैं, आइलैंड्स हैं, अगर हम उनको रक्षा पहुंचाना चाहते हैं, अगर उनको चाइना के डोमिनेंस से बचाना चाहते हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि हम भी इस तरह के जहाज़ों को आने वाले समय में बनाएं, जो कि मैं फिर से रिपीट करूंगा, हमारी पावर प्रोजेक्शन में भी बहुत बेनिफिशियल रहता है और हमारी सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी में भी। अंत में एक कोट मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा, देखो, whoever rules the waves rules the world, ये अल्फ्रेड थेयर महान ने ये बात कही थी। ये एक यूएस नेवल ऑफिसर थे, फॉर्मर यूएस नेवल ऑफिसर थे, एक बहुत फेमस हिस्टोरियन भी थे और स्ट्रेटेजिक राइटर भी थे। तो यानी कि जो देश जो कि समुद्र को कंट्रोल कर रहा है, ठीक है, जो कि किसी समुद्र को डोमिनेट कर रहा है, ओशंस को डोमिनेट कर रहा है, वो ही दुनिया का राज कर सकता है। लेकिन खैर, हम किसी ओशन को डोमिनेट नहीं करना चाहते हैं। हम चाइना की तरह नहीं है कि हम डोमिनेशन में बिलीव करें, राज करने में बिलीव करें, ठीक है, लेकिन हम अपनी सिक्योरिटी को बढ़ावा दे रहे हैं, अपनी छवि को और बढ़ा रहे हैं। तो ये कोट को याद रखना, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो जैसे अगर आपने प्रैक्टिस करना है इस आर्टिकल में से क्वेश्चन, इसको Telegram Group में मत लिखना, अपने प्रैक्टिस के लिए है कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर जो है that is more than an instrument of utilitarian value. आपने कमेंट करना है डेढ़ सौ शब्दों में। तो अगर आप इसको प्रैक्टिस करते हैं घर पे ना, तो आप ये कोट को भी ऐड कर सकते हैं। अगर इससे मिलता जुलता क्वेश्चन आपको कभी एग्जाम में भी पूछा जाता है तो इस कोट को आप जरूर ऐड करिएगा। बाकी क्वेश्चन ऑफ द डे जाने से पहले दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, क्वेश्चन ऑफ द डे बनता है discuss the nature of evolving cyber crimes in India, और ऐसे मेजर्स को सजेस्ट करिए जो कि साइबर सिक्योरिटी मेजर्स को और बढ़ा सकते हैं, ऑगमेंट कर सकते हैं। ढाई सौ शब्दों में आपने लिखना है और इसको आप Telegram Group में पोस्ट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों मैं आपसे इजाजत लेता हूं और आपको मैं मिलूंगा मंडे को डिस्कशन एंड एनालिसिस के वीडियो में। तो कल हम छुट्टी करते हैं और आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much, Jai Hind.